हालो स्टुडेंट इस आर्ती चोधरी सभी को बिल्कुल वेरी गुड़ी इवनिंग रादे रादे राम राम तो देखो बच्चा रेलवे की तरफ से तो कोई आपका भी नोटिफिकेशन नहीं आया है लेकिन हां वो बच्ची जो रेलवे डिपार्टमेंट की तैयारी कर रह थे उन सब के लिए गुड़ न्यूस जरूर है यह गुड़ न्यूस आपको दी है बिसिकली आपके गुजरात मैट्रो रेल कोर्परेशन से आप लोग गुगल पर जाकर खुद भी देख सकते हैं इस नोटिफिकेशन को जी एमर्सी की वेब साइट पर यह आपको पूरा नोटिफिकेशन मिलेगा और यह नोटिफिकेशन आपका लगभग उनी सब पॉस्ट के लिए है जो आप रेल्वे की तयारी कर रहे थे यानि कि जिस रेल्वे की पॉस्ट के अब आप तयारी कर रहे थे वह आप जी एमर्सी के जरिए बैसिकली पा सकते हैं especially जो हमारे गु इंडियन गवर्मेंट कवर करेगी और 50% स्टेट गवर्मेंट इसको आपकी कवर करती है वो चाहें आपकी लखनो मेट्रो है चाहें आपकी दिली मेट्रो है चाहें आपकी जैपुर मेट्रो है या फिर आपकी बचा गुजरात मेट्रो है कोई भी मेट्रो होती है उसमें पोस्ट निकलती हैं जिसका आपको नहीं पता होता, जैसे कि यदि मैं अपनी बात करूँ तो मैंने खुद DMRC का एक्जाम दिया था, मैंने खुद DILI METRO का एक्जाम दिया था, ठीक है, अब यहाँ पर क्या क्वालिफिकेशन है, कौन-कौन बच्चे फॉर्म भर सकते हैं, बहुत बच्चे हैं, जो पिछले काफी समय से मुझसे जुड़े हुए हैं, जो ALP और टेक्निशन की तयारी कर रहे हैं, तो बच्चे आपकी फॉर्म फिलिंग शुरू हो चुकी है, 10 मई से, 9 जून से, आप लोग वेबसाइट पर जाकर फॉर्म भर सकते हैं, 9 जून आप से नंबर ओफ वेकेंसी पूछा जाए, तो आपका डेड़ सो यहाँ पर नंबर ओफ वेकेंसी हैं, अब आप सब को पता है कि सैलरी तो भईया मैट्रों मेच्छी कासी होती ही है, आप लोग देख भी सकते हो, क्वालिफिकेशन ध्यान से सुनेंगे, थोड़ा सा लंबा हो साथी साथ यदि आपकी उमर 18 से 28 साल के बीच में हैं, तो अभी आप इस फोर्म को भर सकते हैं, मैडिकल की यदि मैं आप से बात करूँ, तो A1 मैडिकल आपके पास में होना चाहिए, दूसरी पोस्ट, जो सबसे जादा बच्चे भरते हैं, जिसमें नंबर ओफ वेकेंसी थोड़ी कम हैं, लेकिन सबसे जादा इसी को बच्चे भरते हैं, CRA, आपने देखा होगा, जब आप मैट्रो पर जाते हैं, तो एक वहाँ पर, बिसिकली एक, जो वहाँ पर एमप्लोई बैठे होते हैं, जो मैट्रो का कार्ड रिचार्ज करते हैं, है ना, जो मैट्रो का का रिचार्ज करने का, आप क्यों नहीं गेट में से एंट्री कर सकते हैं, यह होता है, कस्टमर रिलेशन्सिप असिस्टैंट, जिसको हम लोग CRA बोलते हैं, और यही लोग आगे चलकर प्रमोट होकर, स्टेशन कंट्रोलर बनते हैं, टीयो बनने का चांसिस नहीं होता, लेकि इंजिनिरिंग की डिगरी है, तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, ठीक है, साथ ही साथ क्या है बचाओ आपका, 28 से, 18 से 28 साल आपकी उमर होनी चाहिए, और A1 मैडिकल आपके पास में होना चाहिए, दूसरी आपकी पोस्ट निकली है, यहाँ पर किसकी, J.E. की, यानि सुनियर, इंजिनियर की जो आपकी पोस्ट है, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रोनिक्स, सब की अलग-अलग निकली है, इसमें यदि आपने जिस भी ब्रांच में आपने अपनी इंजिनिरिंग डिगरी को कम्प्लीट किया है, तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, सेम मेडिकल कैटिगरी और सेम ही आपकी एज रिलक्षेशन यहाँ पर आपको मिली हुई है, बच्चे फोम इसलिए भरेंगे क्योंकि एक लाख रुपे तक की सैलरी आपकी लिखी हुई है, आप खुदी इस चीज़ को देख सकते हैं, दूसरा क्या है बच्चा आपका जो आपके इसलिएटर होते हैं, ठीक है, वो यदी खराब हो जाए, आपकी जो गेट होते हैं, मैट्रों के यदी वो खराब हो जाए, तो उनको ठीक करने के लिए तुरंट जो बंदे आते हैं, इनकी भी सरकारी नोकरी होती है, और आप लोग देख सकते हो, 60,000 तक इनकी तनका होती ह है, नंबर ओफ वेकेंसी इनकी निकली हैं आपकी, अठावन, इनके लिए क्वालिफिकेशन ध्यान से सुनेंगे, आपकी क्या होना चाहिए, यदी आप ITI है, लिका हुआ है, SSLC पास with ITI two years in fitters, in fitters from a government recognized university, और उम्र आपकी 18 से 25 साल है, तो आप ये form भर सकते हैं, तीसरा क्या है, आपका maintainer electrical, यदी आपने ITI electrician में किया हुआ है, या electrical में किया हुआ है, तो आप electrical वाले maintainer के लिए form को भर सकते हैं, तीसरा है, electronics तो सेम, यदी आपने ITI electronics में किया है, तो आप इस form के लिए बर सकते हैं, जो minimum qualification है, वो आपकी cover up होनी चाहिए, लेकिन यदी इससे ज्यादा आप qualified हैं, तो भी आप form को भर सकते हैं, साथी साथ यहाँ पर यदी आप इसे नीचे थोड़ा सा पढ़ेंगे, तो यहाँ पर क्या क्या लिखा हुआ है, मैं आपको summary बता देती हूँ, qualification में साफ साफ लिखा हुआ है, वो बच्चे जो final year में हैं, आप जिस भी post के लिए eligible हैं, आप लोग form भर सकते हैं, railway आपको यह सुविधा भी नहीं देती है, लेकिन metro आपको यह सुविधा देती है, कि यदि आप final year में हैं, तो भी आप form भर सकते हैं, और यदि आपका paper के लिए होता है, तो नोकरी भी आपको दी जाएगी, बशर्ते कि जब आप लोग DV के लिए जाए, document verification में आपके पास जो भी basically eligibility criteria है, वो सारे के सारे document आपके पास होने चाहिए, यानि DV से पहले आपके पास आपकी degree या जो भी इन्होंने आपकी qualification मांगी है, उसका कागज पूरा आपके पास में आ जाना चाहिए, CRA का साफ साफ लिखा हुआ है कि CRA आगे चलकर आपके SC या TO में promote हो सकते हैं, ओके जी, clear, यहाँ पर सारी post के बारे में बताया हुआ है किसका काम क्या होता है, अब बात करते हैं exam pattern की और syllabus की, तो exam pattern में आपको बता देती हूँ, आपका एक test होगा, 100 नंबर का और 20 नंबर का एक test होगा, जो आपका गुजरा साथी language क्योंकि आप लोग गुजरात में ही post रहेंगे और जितनी metro cities, बच्चे metro का form इसलिए भड़ते हैं, क्योंकि metro cities में ही आपकी posting होगी, आपको किसी ruler area में नहीं भेजा जाएगा, 100 नंबर का paper होगा और 20 नंबर का language test होता है, क्योंकि गुजरात में deal करना है, तो सेले ही बोला है, 100 में से 60 आपको लेकर आने है, साथी साथ EWS OBS वालों को मात्र 50% नंबर लेकर आने है, in the test of gujarati language shall only be considered for selection, the marks in gujarati language will not be considered for merit listing, यानि gujarati language जो है, वो सिर्फ आपके वहीं पर आपको बता दिया जाएगा, कि आप qualify हुए है, या नहीं हुए है, वो उसके आपक list में कोई नंबर नहीं जोडे जाएंगे, साथी साथ आपका क्या है, मतलब हरेक उसके लिए अलग-अलग है, जैसे कि आपका station controller के लिए, duration of the test will be 120 minutes, यानि 2 hours for all parts together, the test will consist of 120 questions, gujarati language 20 questions, logical ability, यानि की reasoning, maths, general English and आपका technical knowledge के आपके 40 questions होंगे, यहाँ पर पूरा इनका चिठ्था ह है कि हर एक उसके लिए अलग-अलग paper होगा, ठीक है, हर एक उसके लिए अलग-अलग paper होगा, जैसे जहां तक मैं बात करती हूँ आपसे, यदि इसमें CRA का लिखा हुआ है, तो आपसे एक बार CRA को मैं deal कर लेती हूँ, पूरिटी बोंड है, यह तो सब कुछ, ठीक है, आप लोग एक बार इसको रीड कर लेंगे, बाकि जो मोटा-मोटा था, on an average, मैंने आपको समझा दिया है, तो जो भी बच्चे हैं, इंट्रेस्टेड हैं, आप लोग form जरूर बढ़ देंगे, but please, it is a humble request कि आप लोग notification को ध जिहान से पढ़कर ही form भरेंगे, ओके, जितना हो सकता है, UP वाले form भर सकते हैं, ठीक है, लेकिन आपको गुजराती language सीखनी पड़ेगी फिर, क्योंकि 20 नंबर का वो test pass करना mandatory है एक तरह से, ओके, diesel mechanic वालों का कुछ नहीं आया है, इनमें, ओके जी, diesel वालों का नहीं आया ह है, मोटे-मोटे तो और पर vacancy निकली है, electrical और electronic, civil and mechanics वालों के लिए, और computer science, engineering वाले बच्चों के लिए, ये vacancy आपकी, मोटे तो और यहाँ पर, यदि मैं आप से बात करूँ, number of vacancies किसमें जादा है, सबसे जादा आपकी SC station controller और terrain operator की vacancies को निकाला गया है, so please, यदि आपक इस तरह की notification और up to date रहना है, आपको हर एक vacancy के बारे में जानना है, तो आप लोग जो भी बच्चे नए है, मैं सारी vacancy जो भी निकलती है, चाहें कम हो, चाहें आपकी ज्यादा हो, सबको cover करती हूँ, so please, चैनल को subscribe जरूर करेंगे, ठीक है, और आप लोग इस वीडियो के description में, मेरे नाम के साथ में एक link होगा, वहाँ से application को download करके जरूर रखेंगे, because बहुत सारा free content मिलता है, दूसरी बात, एक बच्चा पूछ रहा है, मैं स्लेबस, आपका मोटा मोटा वही है, वो जो railway वाला है, बस इसमें English आएगी, railway में English नहीं आती है, metro का कोई भी exam दोग